ने Top Gun के साथ Fighter की तुलना पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि मिशन इम्पॉसिबल में भी Pathaan के समान सीक्वेंस थे, overlaps होंगे। Siddharth Anand ने कहा कि Fighter की Top Gun से तुलना अपरिहार्य थी। फिल्म निर्माता ने मिशन इम्पॉसिबल डेड रेकनिंग के बारे में भी बात की, जिसका सीक्वेंस Pathaan जैसा होगा। Siddharth Anand, जो वर्तमान में अपनी आगामी फिल्म Fighter का प्रचार कर रहे हैं, ने हाल ही में Top Gun तुलनाओं को संबोधित किया, जिसका सामना उनकी फिल्म को कुछ हफ्ते पहले रिलीज हुए प्रोमो के बाद से करना पड़ रहा है। सिद्धार्थ, जो पहले Pathaan और वॉर का निर्देशन कर चुके हैं, ने कहा कि उनकी फिल्म टॉम क्रूज की फिल्म जैसी नहीं है और उन्होंने जोर देकर कहा कि चूंकि लड़ाकू पायलटों की दुनिया में बहुत सारी फिल्में नहीं बनी हैं, इसलिए ये तुलना अपरिहार्य है। Zoom के साथ बातचीत में सिद्धार्थ ने कहा, एक फिल्म निर्माता के रूप में आपको तैयार रहना होगा कि यदि आप विमानों पर फिल्म बनाते हैं तो वे इसे Top Gun कहेंगे, क्योंकि उनके पास कोई संदर्भ बिंदु नहीं है, इसलिए उनका मानना है कि हम इतने रचनात्मक नहीं हैं कि हम ऐसे काम करेंगे जो धोखा देने वाले हैं। हमें अपनी फिल्मों को थोड़ा अधिक सम्मान के साथ देखना शुरू करना होगा और लगातार यह विश्वास नहीं करना होगा कि चीज़ों को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। लोग यहाँ तक कि पश्चिम में भी पूर्व में बनाई गई सामग्री से प्रेरित होते हैं। Siddharth Anand संभवतः मिशन इम्पॉसिबल डेड रेकनिंग के एक सीक्वेंस के बारे में बोल रहे थे जो प्रशंसकों को Pathaan के एक सीक्वेंस के समान लगा। उन्होंने कहा, मेरे पास ऐसे कई उदाहरण हैं जहां हाल ही में भी जहां मैंने कुछ सीक्वेंस किए और वे सीक्वेंस एक फिल्म के समान थे जो बाद में आई, पश्चिम में एक बहुत बड़ी franchise film थी। उन्होंने जोर देकर कहा कि वह यह नहीं कह रहे हैं कि उन्होंने हमारी नकल की है और ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे वे हमारी नकल करेंगे, इसलिए आइए वास्तविक बने। ऐसी बहुत सी चीजें हैं जिन्हें आप क्रियान्वित रूप से कर सकते हैं और overlaps होंगे। आपको बस इसे एक एक्स फैक्टर के साथ करना होगा जो इसे अलग बना।